हलो फ्रेंड्स इस मनीश सकसेना और आज इस वीडियो में दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं उन पांच छोटे छोटे एक्यूपमेंट्स के बारे में जो आपके पास होना है बहुत बहुत ज़रूरी अगर आप अपने वर्क फ्लो को करना चाते हैं फास्ट और अच्छे स करना चाते हैं बिना समय गवाए शूटिंग पर तो यह पांच छोटे छोटे एक्यूपमेंट्स आपकी करते हैं बहुत ज़्यादा है तो चले शुरूर करते हैं आज का यह वीडियो तो सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टन चीज़ जो आपकी किट में होने चाहिए वो है फ्रेंड्स एक लाइट मीटर जैसे हम एक्सपोजर मीटर भी कहते हैं इसके ओपर मैंने तीम वीडियो बनाए है उपर लगा दिया है आप देखेगा जरू आपको बहुत हैल्प मिल रखना है कितना रखना है कितनी शुटर स्पीड रीउस करनी है वह सारी कैल्कुलेशन आई आपको लाइट मीटर करके देता है और इससे आपकी समय की बहुत बचत होती है तो यह लाइट मीटर आप ज़रूर खरीदें मेरे पास दोस्तों ही सिकॉनिक का लाइट मीटर है काफी पुराना है आप शायद नए models आगे हैं तो आप उन नए models में देख सकते हैं तो जो भी model आपको मिल रहा हो सस्ता हो महंगा हो अपने budget के साफ से ले लीजिए लेकिन यह important चीज है आपके अगर आपको अपना workflow easy करना है तो बहुत important चीज है अब बात करते हैं आज की को easy करने के लिए यानि कि आपको white balance है वो मिलेगा आपको perfect white balance जो है वह बहुत important होता है photography में बहुत सारे photographers इसमें गलती कर जाते हैं जिस वजह से उनकी pictures लगती है completely unnatural so white balance को अगर आपको ठीक रखना है तो इस grey card को ज़रूर use कीजिए दूसरा आप देख रहे हैं यह white color का दो आपका एक छोटा सा color checker जो especially जब आप e-commerce काम करते तो वहाँ पे आपको perfect color देने के के लिए काफी help परता है आप इसकी picture ले लीजिए उसके बाद जो है आप colors का perfect correction कर सकते हैं तो यह चीज जो है यह भी आपकी kit में होना बहुत ज़रूरी है यह आपके photography workflow को करती है बहुत इसी और flawless आपका जो है workflow time waste के बगएर आपके काफी सारे काम जो है shooting के time ही हो जाते है ताकि post production में आपको अपना समय जो है जादा बरबाद ना करना पड़े तीसरी सबसे important चीज है दोस्तों वह है tether cable यह orange color का आप देख चुके हैं tether cable मैंने काफी shoots में use भी किया और इसके पर मैंने एक पूरा video भी बनाया है उपर लगा दिया है उस video को भी आप जरूर देखिए किस तरह से use करते हैं लेकिन छोटा सब आपको बताएता हूं tether cable काम आता है आपके DSLR camera को आपके laptop या आपके desktop computer को connect करने के काम आपको lightroom या capture one software use करना है जब आप इसे use करते हैं तो आप जैसे picture click करते हैं अपने camera से वह picture आ जाती है बड़े screen पे आपके laptop के वहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपकी lighting में कोई problem तो नहीं है colors में कोई issue तो नहीं है तो immediately वह सारे corrections आप कर सकते हैं ताकि आपका समय बरबादना हो post production में तो यह जो tether cable है यह भी बहुत काम का होत है तो रात के अंधेरे में भी studio में जब डार्क होता है तो भी यह cable अच्छे से visible होता है ताकि कि किसी का pair wear ना आ जाए shooting करते वक्त तो यह सारी चीज़ें जो हैं बहुत important होती है आपके photography workflow में चलिए बात करते हैं हमारी आज की fourth accessory की जो आपके पस होना बहुत ज़री है आप यह tether cable लगाते हैं अपने DSLR camera में और laptop या desktop में तो क्या होता है कई बार की wire होता है काफी लंबा कई बार लोग walk करते रहते हैं shooting के time में और उनका pair आ जाता है इन तारों के उससे आपका camera का जो HDMI या जो भी आपके connection होते हैं वो damage ना हो इसलिए हम इसे use करते हैं तो यह जर्क को जो stop करता है किसी का pair आ गया तो वहीं जर्क जो है वो stop हो जाएगा आपके camera तक वो जर्क नहीं पहुंचेगा उसी तरह से यह laptop के अंदर लग जाता है और आपको जब कोई laptop पे अगर काम कर रहा है उस वक्त आपकी pictures को browse कर रहा है अगर किसी का pair आ गया तो वो आप के laptop के circuits को भी जो है completely prevent करता है तो यह चीज़ है बहुत important होती है shooting के time के और आपको एक piece of mind भी रहता है कि आप सब चीज़ है अपनी ठीक से जा रहे हैं shoot के last but not the least यह आप देखने एक छोटा सा transfer cable अब क्या होता है वैने बहुत सारे photographers को देखा है दोस्तों वो जब भी shoot करते है तो क्या करते है shoot खतम हो गया card भार निकाले camera में से और सीधा transfer करते है वो ठीक है लेकिन कई बार क्या होता है कि जब आप बार-बार card को बाहर निकालते हो और उसके बाद card को आप laptop में connect करके transfer करते हो तो कई बार आपका जो internal circuit होता है camera का बार-बार वो dent लगता है जितनी तो आप इस transfer के वल को अपने पास में रखिए इसे use कीजिए instead of removing your आपका जो है SD card या compact flash card उसको बार-बार भार मत निकाली एक बार लगा दिया तो लगा दिया इससे यह आपका safe रहता है आपका camera भी और आपकी images भी जो है वो जल्दी सो रहती है transfer तो यह छोटे समयने एक video बना था जो मैंने आपके साथ आज 5 चोटी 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 अपना थोड़ा पैसा invest करेंगे तो definitely आपका workflow होगा काफी easy peace of mind रहेगी और आपका समय जो है important चीज़ आपका समय बचेगा बहुत तो यह छोटा सा अपका समय झाहतो चोटी होगी चोटी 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 होगी चोटी चोटी चाय है होगी च्वीच ग करेंगे होगी होगी हुगी हाँ